हे गाइस, मैं हूँ सीमा और Daawat चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत दिल से स्वागत है। तो आज मैं जो वीडियो लेकर आई हूँ वो सबसे ज़्यादा मुझे लगता है स्पेशल होने वाला है, क्योंकि जो लोगों के सवाल आ रहे हैं तो कमेंट्स मैं बहुत ज़्यादा पढ़ रही हूँ कि whipping cream हमें ये ट्रोपोलाइट की नहीं मिल रही है, इस तरह के बहुत सारे सवाल हैं, बाकी की कौन सी व्हिप क्रीम ले। तो गाइज़ मुझे ये कहना है इस वीडियो में कि आप लोगों को ये ट्रोपोलाइट ही क्रीम यूज़ करनी है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप जहाँ पर रहते हो, जिस सिटी में रहते हो, वहाँ पर कौन सी क्रीम ज़्यादा चलती है, मार्केट में मिलती है, वो आपकी सिटी के ऊपर डिपेंड है। आप कहाँ पर रहते हो, कहीं पर सारे अलग-अलग तरह के क्रीम्स मिलती है, कई जगह पर नहीं मिलती है। तो मैं जहाँ पर रहती हूँ वहाँ पर ट्रोपोलाइट आसानी से मिल जाती है, इसलिए मैं इसे यूज़ करती हूँ। आपको जिस भी तरह की whipping cream मिलती है गाइस मार्केट में, आप उस तरीके की जो whipping cream है उसे यूज़ कर सकते हैं। तो आपको ऐसा नहीं है कि ट्रोपोलाइट ही यूज़ करना है। इंडिया में स्पेशली चार से पाँच ऐसे ब्रांड्स हैं जो ज़्यादा चलते हैं, तो उनमें से एक ट्रोपोलाइट भी है जो कि अच्छे से क्रीम इससे बन जाती है। तो मैं यहाँ पर ये मिलती है इसीलिए सिर्फ इसे यूज़ करती हूँ। अगर मैं सपोज़ यहीं पर से कहीं दूर चली जाऊँ और अलग दूसरी क्रीम वहाँ पर मिले तो मैं उससे भी यूज़ कर लूँगी। तो स्पेशली आपको चार से पाँच ब्रांड्स मिलते हैं, उनमें से एक है ट्रोपोलाइट, इसमें प्रीमियम भी आता है, वो भी अच्छे से क्रीम बनती है। अमूल की whipping cream आती है और रिट्स के आते हैं, एक मलाई मैजिक वगैरह भी आता है। ऐसे चार से पाँच ब्रांड्स हैं गाइस कि उसके whipping cream बहुत ही अच्छे तरीके से काम करते हैं, तो आप वो कोई भी ब्रांड ले सकते हैं। तो यहाँ पर ये मुझे ट्रोपोलाइट की मिली है, एक किलो का ये पैकेट है, वन सेवेंटी रुपीज़ इसकी एम आर पी है। तो आप ये बेकरी शॉप से या सुपर मार्केट से इसे ख़रीद सकते हैं। तो चलिए इसे कैसे खोलना है, इसका प्राइस वगैरह store कैसे करना है, वो सारी बातें इस वीडियो में देखेंगे। तो जब आप इसे मार्केट से लाते हैं गाइस, तो आपको इसे सीधे फ्रीजर में डाल देना है, जहां पर आप लोग बर्फ़ जमाते हैं। इसे बाहर बिल्कुल भी नहीं रखना है, क्योंकि ये फ्रोज़न आइटम आप कह सकते हैं। तो इसे एट डिग्री सेल्सियस के कम जहाँ पर टेम्परेचर होता है वहाँ पर रखना होता है। इसके ऊपर सारे इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं, तो आपको यही सारे इंस्ट्रक्शंस फॉलो करने हैं। और मुझे लगता है ट्वेल्व मंथ्स इसकी जो शेल्फ लाइफ है वो होती है। बारह महीने तक आप इस क्रीम को आराम से यूज़ कर सकते हैं। तो इसे खोलने का तरीका देखिए, आपको इसे सीज़र से बिल्कुल भी कट नहीं करना है। इस तरह से ये पैकेट खुलता है गाइस। और जब भी मुझे केक बनाना होता है तब मैं क्या करती हूँ, अगर सपोज़ मुझे कल केक बनाना है तो मैं अगली पहले दिन ही रात में इसे फ्रिज में नीचे का जो सेक्शन होता है वहाँ पर नीचे रख देती हूँ, फ्रीजर से बाहर निकाल कर। तो ये थोड़ी सी मेल्ट हो जाती है, हाँ, क्योंकि इसमें से जो बर्फ़ वगैरह है, आइस क्रिस्टल्स है, वो निकल जाते हैं।
तो आपको जब भी क्रीम यूज़ करनी है उससे एक दिन पहले आप इसे नीचे फ्रीज़र सेक्शन में रख सकते हैं। तो देख सकते हैं अच्छी तरीके से हमारी cream melt हो चुकी है, एकदम लस्सी जैसी ये दिखनी चाहिए, इसमें बर्फ़ के क्रिस्टल्स वगैरह नहीं होने चाहिए। तो यहाँ पर मुझे 250 ml के करीब क्रीम चाहिए, तो मैं थोड़ी सी क्रीम यहाँ पर ले लेती हूँ बाउल में। अगर आप चाहें तो स्टील का बाउल भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों का ये भी सवाल है, हम लोग जो मैंने सारी बातें बताई है वो फॉलो करने के बाद भी आपकी क्रीम अगर मेल्ट होती है तो आप, मुझे लगता है क्रीम पूरी तरह से बीट ही नहीं कर रहे हो गाइस, क्योंकि ये सारी क्रीम्स ऐसी होती है एकदम परफेक्टली बीट करने के बाद मेल्ट होने का सवाल ही नहीं आता है। तो मुझे लगता है शुरुआत में आप थोड़ी सी ये क्रीम विप होने में थोड़ा सा कम टाइम लगाते हैं, तो थोड़ी ज़्यादा देर आपको स्टिप पिक्स आने तक इसे बीट करना है, तभी आपकी क्रीम आपका केक पूरा डेकोरेट होने तक अच्छे से रहेगी। देख लीजिए यहाँ पर नीचे कितना ज़्यादा बर्फ़ इसमें जमा है, आइस क्रिस्टल्स है, ये क्रीम के ही है, तो ये हमें क्रीम में यूज़ नहीं करने हैं। अगर ये हमें यहाँ पर हम लोग यूज़ करेंगे गाइस, बीटर से इसे बीट कर लेंगे तो क्रीम अच्छे से नहीं बनेगी। तो मेक श्योर यहाँ पर आइस क्रिस्टल्स इसमें नहीं होने चाहिए, एकदम लस्सी जैसी पतली और बहुत ज़्यादा ठंडी वाली क्रीम हमें यहाँ पर यूज़ करनी है इस तरह से। तो अब मैं यहाँ पर पैकेट बंद कर देती हूँ। और एक सवाल और भी था गाइस कि आ, हमें अगर आधा किलो का केक बनाना है तो उसे हमें कितनी whipping cream लगेगी। तो मैं जनरली आधा किलो का केक बनाने के लिए 250 ml के करीब क्रीम लेती हूँ। अगर ज़्यादा डेकोरेशन है तो भी वो अच्छे से काम में आती है, बिल्कुल भी बचती नहीं है। अगर डेकोरेशन थोड़ा सा कम है तो थोड़ी सी बच जाती है, लेकिन मुझे लगता है थोड़ी सी ज़्यादा ही 250 ml के करीब ही क्रीम आप आधा किलो के केक के लिए यूज़ कीजिए, क्योंकि कम नहीं पड़नी चाहिए। अगर थोड़ी सी बच भी जाती है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पर इस तरह से आपको इस कर्टन को बंद करना है। अगर आप चाहें तो इसे स्टील के डब्बे में भी निकाल कर रख सकते हैं। सिर्फ यहाँ पर वो डब्बा जो है वो कंटेनर एयर टाइट होना चाहिए, इसका ध्यान रखिए। तो यहाँ पर मैंने इसे स्टेपलर से स्टेपल कर दिया है। अब हम लोग इसे वापस से फ्रीजर सेक्शन में रख सकते हैं जहाँ पर हम लोग बर्फ़ जमाते हैं। तो हमने जो यहाँ पर ये 250 ml के करीब ये क्रीम निकाली है, अभी हम लोग इसे बीटर से डायरेक्टली बीट कर सकते हैं। ये क्रीम बिल्कुल रेडी है। अगर आपकी क्रीम में थोड़े से बर्फ़ वगैरह या आइस क्रिस्टल्स दिखते हैं तो आप लोग इस तरह से स्पैचुला से इसे फेंट सकते हैं दो से तीन मिनट के लिए। और एक सवाल और भी था गाइस कि इससे बीट की हुई जो क्रीम होती है, व्हिप क्रीम जो होती है, वो अगर बच जाती है तो उसे हम लोग कितने दिन तक यूज़ कर सकते हैं। तो दो से तीन दिनों तक मैक्सिमम आप उसे यूज़ कर सकते हैं गाइस। उससे ज़्यादा दिन तक ना रखिए, क्योंकि जो व्हिप क्रीम होती है वो थोड़ा सा तीन से चार दिनों के बाद थोड़ा सा उसका टेस्ट भी अलग हो जाता है और टेक्सचर भी बदल जाता है। तो मुझे लगता है दो दिनों में ही आप उसे यूज़ कर सकते हैं और उसे रखना भी है फ्रीजर में। फाइव डिग्री के कम, फाइव डिग्री सेल्सियस के कम टेम्परेचर पर आपको उसे रखना होता है, यानी कि फ्रीजर सेक्शन में ही जहाँ पर हम लोग बर्फ़ जमाते हैं।
तो बस मुझे लगता है इस वीडियो में मैंने whipping cream के बारे में सारी बातें बता दी है गाइस। तो आपको यही बातें ध्यान में रखनी है कि किसी भी ब्रांड की आप अगर क्रीम यूज़ करते हैं तो वो सिर्फ नॉन डेयरी प्रोडक्ट होना चाहिए या डेयरी फ्री होना चाहिए। इसके ऊपर लिखा हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। और इसे फ्रोज़न ही रखना होता है, आप इसे बाहर फ्रिज के नहीं रख सकते हैं क्योंकि ये ख़राब हो जाती है। तो सारी बातें आज मैंने इस वीडियो में क्लियर करने की कोशिश की है गाइज़। तो अगर फिर भी आपके कुछ सवाल है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं सारे सवालों के जवाब देने की मेरी तरफ से कोशिश करूँगी। तो चलिए वीडियो यहाँ पर ही ख़त्म कर देते हैं। और हाँ, इस whipping cream से व्हिप्प क्रीम कैसे बनानी है ये सारी बातें पहले मैंने शेयर की है, उसके बारे में एक वीडियो की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आपने इस whipping cream से व्हिप्प क्रीम कैसे बनानी है वो वीडियो नहीं देखा है तो आप लोग वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। तो चलिए गाइज़, मिलते हैं एक नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thanks for watching guys, take care.